नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम शिवेश और स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल में। तो दोस्तों आज हम जानेंगे सामान्य ज्ञान के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न एवं उत्तर जो सभी वन लाइनर हैं और आप सभी के लिए आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें और आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा ताकि जो मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको सबसे पहले मिले और आप किसी भी अपडेट से, Gk से और किसी भी भर्ती से मिस ना हो पाएँ। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर एक है दोस्तों, भूदान आंदोलन के प्रवर्तक का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर है विनोबा भावे। प्रश्न नंबर दूसरा है, आनंदवन की स्थापना करने वाले का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर है बाबा आमटे। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर तीसरा देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, लोकसभा का प्रथम आम चुनाव किस साल हुआ था? तो इसका जो राइट आंसर है उन्नीस सौ बावन में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौथा है, अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब होता है या कब मनाया जाता है? तो 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। क्वेश्चन नंबर पांचवा देखते हैं। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, किस शासक ने सबसे पहले लोक निर्माण विभाग की स्थापना की थी? तो इसका राइट आंसर है फिरोज शाह तुगलक ने। ठीक है, क्वेश्चन नंबर छठा है, सरस्वती सम्मान किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो साहित्य के क्षेत्र में सरस्वती सम्मान पुरस्कार दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर सातवां है, किसी परमाणु का रासायनिक व्यवहार किस पर निर्भर करता है? तो उसका जो राइट आंसर है, न्यूक्लियस के इर्द गिर्द घूम रहे इलेक्ट्रॉनों की संख्या पर परमाणु का रासायनिक व्यवहार निर्भर करता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आठवां है, उपराष्ट्रपति अपने मत का प्रयोग कब करता है? तो मतों के बराबर रहने की स्थिति में उपराष्ट्रपति मताधिकार का उपयोग करता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, मैन ऑफ डेस्टिनी किसे कहते हैं? तो उसका राइट आंसर है नेपोलियन बोनापार्ट को मैन ऑफ डेस्टिनी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर दसवां देखते हैं, संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा है? तो इसका जो राइट आंसर है अनुच्छेद 110 में धन विधेयक की परिभाषा है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां है, गुजरात का जनक किसे कहा जाता है? तो रविशंकर महाराज को गुजरात का जनक कहा जाता है। प्रश्न नंबर बारह है, गुप्तकालीन स्वर्ण और रजत सिक्के किन सिक्कों पर आधारित थे? तो उसका राइट आंसर है कुषाण और शकों के सिक्कों पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, जीर्ण माता मंदिर कहाँ है? तो सीकर राजस्थान में जीर्ण माता मंदिर है, एक प्रसिद्ध मंदिर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौदहवां है, भरतपुर का संबंध कौन से राजघराने से है? तो उसका जो राइट आंसर है जाट राजघराने से भरतपुर का संबंध है। क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां देखते हैं दोस्तों, बिश्नोई समाज के संस्थापक कौन थे?
तो जम्भोजी बिश्नोई राज समाज के संस्थापक थे, इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सोलहवां है, भारत में श्वेत पत्र का प्रकाशन किस संस्था द्वारा किया जाता है? तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन। ठीक है, तो केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा किया जाता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, भारत में गरीबी हटाओ का नारा कौन सी पंचवर्षीय योजना के दौरान दिया गया था? इसका राइट आंसर है पांचवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर अठारहवां देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर अठारहवां है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब की गई थी? तो इसका राइट आंसर है सन 1935 में भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना की गई थी। प्रश्न नंबर उन्नीसवां है, शरीर का कौन सा अंग रक्त बैंक कहलाता है? तो प्लेहमा इसका राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर बीसवां देखते हैं, बाल विवाह की प्रथा कब आरंभ हुई? तो गुप्त काल में बाल विवाह की प्रथा आरंभ हुई, इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर इक्कीसवां देखते हैं, भारत में पंचायती राज से संबंधित तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम किस साल लागू हुआ? इसका राइट आंसर है 24 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे में भारतीय पंचायती से संबंधित तिहत्तरवां संशोधन अधिनियम लागू हुआ था 24 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को। क्वेश्चन नंबर बाईसवां है, सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय है भील। तो सबसे बड़ा जनजातीय समुदाय क्या है? भील, इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तेईसवां है, संसद की जिस वित्तीय समिति में राज्यसभा का कोई प्रतिनिधित्व नहीं होता है वह प्राकलन समिति कहलाती है। ठीक है, तो प्राकलन समिति इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर चौबीसवां है, राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव कितने समय के लिए होता है? तो जो इसका राइट आंसर है छः वर्षों के लिए राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव होता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीसवां है, जम्मू कश्मीर का संविधान किस साल में लागू हुआ? तो 26 जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन में जम्मू कश्मीर का संविधान लागू हुआ। क्वेश्चन नंबर छब्बीसवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छब्बीसवां है, जिस शासक ने भूमाप के लिए सिकंदरी गज शुरू किया वह है, इसका राइट आंसर है सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी ने भूमाप के लिए सिकंदरी गज शुरू किया था। क्वेश्चन नंबर सत्ताईसवां है, भारत सरकार का वो पदाधिकारी जो संसद के किसी भी सदन की कार्यवाही में हिस्सा ले सकता है, इसका राइट आंसर है महान न्यायवादी अटॉर्नी जनरल। इसके बाद क्वेश्चन नंबर अट्ठाईसवां है, Netaji Subhash national institute of sports किस शहर में स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है पटियाला में। ठीक है, तो पटियाला में Netaji Subhash national institute of sports स्थित है। क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां है, बिल्स ट्रॉफी किस खेल से जुड़ी हुई है? तो उसका राइट आंसर है क्रिकेट से। तो क्रिकेट से बिल्स ट्रॉफी का संबंध है। क्वेश्चन नंबर तीसरा है, रामानुज के अनुयायियों को क्या कहा जाता है? तो उसका राइट आंसर है वैष्णव। तो रामानुज के जो अनुयायी हैं उनको वैष्णव कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, दादा साहब फाल्के पुरस्कार भारत सरकार ने किस साल शुरू किया? तो उन्नीस सौ को शुरू किया था। ठीक है, साल पूछा जाएगा तो यही बताना। ठीक है, और क्वेश्चन नंबर बत्तीसवां है, इंडियन सिक्योरिटी प्रेस किस शहर में है? तो इसका राइट आंसर है नासिक रोड पुणे में इंडियन सिक्योरिटी प्रेस स्थित है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तैंतीसवां है, शतरंज विश्व कप किस समय अंतराल से आयोजित होता है? तो इसका राइट आंसर है हर दो साल बाद शतरंज विश्व कप आयोजित होता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीसवां है, राष्ट्रीय आवास बैंक किस बैंक का नियंत्रित उपक्रम है? तो उसका राइट आंसर है भारतीय रिजर्व बैंक का। ठीक है, तो राष्ट्रीय आवास बैंक भारतीय रिजर्व बैंक का नियंत्रित उपक्रम है। क्वेश्चन नंबर पैंतीसवां है, संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव बनने वाला पहला अफ्रीकी का क्या नाम था? तो इसका राइट आंसर है कॉफी अत्रान। क्वेश्चन नंबर छत्तीसवां है, बनी ठनी पेंटिंग शैली भारत के किस शहर से है या किस शहर में है? तो इसका जो राइट आंसर है किशनगढ़ में। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सैंतीसवां देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीसवां है, न्याय दर्शन के संस्थापक कौन थे? तो इसका जो राइट आंसर है महर्षि गौतम इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर अड़तीसवां है, संविधान का हृदय और आत्मा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किसको बताया था? इसका जो राइट आंसर है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। ठीक है, क्वेश्चन नंबर उनचालीसवां देखते हैं, किस वायु प्रदूषण के कारण अम्ल वर्षा होती है? तो इसका जो राइट आंसर है नाइट्रिक ऑक्साइड एवं सल्फर डाइऑक्साइड से अम्ल वर्षा होती है। ठीक है, तो नाइट्रिक ऑक्साइड एवं सल्फर डाइऑक्साइड के मिश्रण से अम्ल वर्षा होती है, ये ध्यान में रखना। क्वेश्चन नंबर चालीसवां है, हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने में कौन से गैस का प्रयोग होता है? तो इसका जो राइट आंसर है एसिटिलीन। ठीक है, तो एसिटिलीन गैस का उपयोग होता है हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए। क्वेश्चन नंबर इकचालीसवां है, भारत में गोल्डन हैंड शेक योजना किससे जुड़ी हुई है? तो उसका जो राइट आंसर है स्वैच्छिक सेवा निवृत्ति से। ठीक है, गोल्डन हैंड शेक योजना स्वैच्छिक सेवा निवृत्ति से जुड़ी हुई है। क्वेश्चन नंबर बयालीसवां देखते हैं, लोकसभा में शून्यकाल की अवधि अधिकतम कितनी होती है? तो उसका जो राइट आंसर है एक घंटा शून्यकाल की अवधि होती है लोकसभा में। क्वेश्चन नंबर तैंतालीसवां देखते हैं, कांग्रेस के किस अधिवेशन में सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत करने का निर्णय लिया है? इसका जो राइट आंसर है लाहौर अधिवेशन में सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुरुआत करने का निर्णय लिया गया था कांग्रेस ने। ठीक है, तो अब क्वेश्चन नंबर चवालीसवां देखते हैं, राजस्थान का राज्य पशु है, इसका जो राइट आंसर है ऊंट। आप सभी को पता होगा राजस्थान का राज्य पशु ऊंट है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीसवां देखते हैं, कविगुरु के नाम से किस व्यक्ति को जाना जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है रविंद्रनाथ ठाकुर को कविगुरु के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर छियालीसवां देखते हैं, क्वेश्चन नंबर छियालीसवां है, भारत का शेक्सपियर किस व्यक्ति को कहा जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है महाकवि कालिदास को भारत का शेक्सपियर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीसवां है, भारत में गांधी जी के दांडी मार्च की तुलना नेपोलियन की पेरिस यात्रा से करने वाला कौन था? इसका जो राइट आंसर है सुभाष चंद्र बोस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अड़तालीसवां देखते हैं, गांधी जी ने एकमात्र कांग्रेस के कौन से अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? इसका जो राइट आंसर है बेलगांव 1924 की। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 49 देखते हैं और सेकंड लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची का संबंध किससे है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों भाषाओं के साथ, यानी कि भाषाओं से है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर पचासवां और आखिरी प्रश्न देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में वह कौन सा नेता था जिसने स्वयं को बहादुर शाह गवर्नर घोषित किया था? इसका जो राइट आंसर है नाना साहेब। ठीक है, तो दोस्तों ये सभी 50 महत्वपूर्ण वन लाइनर क्वेश्चन थे। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और ऐसे ही वीडियो आगे भी देखने के लिए सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिर मिलते हैं किसी अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय, बेस्ट ऑफ लक, जय हिंद, जय भारत।